प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं, यह Hindi Naveen Pallav chapter two part one. मैं आपकी हिंदी अध्यापिका Dolly Verma. बच्चों, इससे पहले वीडियो में हमने बिना मात्रा वाले शब्दों का अध्ययन किया था और आज इस वीडियो में हम आ की मात्रा के बारे में पढ़ेंगे। आ की मात्रा के शब्दों को कैसे पढ़ा जाता है, आ की मात्रा कैसे लगाई जाती है, आज इस सब का हम अध्ययन इस वीडियो में करेंगे। तो चलिए बच्चों, अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आ की मात्रा के दो अक्षर वाले शब्द, जैसा कि आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, छाता, छ छ पर आ की मात्रा छा ता, छाता, ताला, भाला। ये देखिए, इन शब्दों में कुछ रेड कलर से लिखे हैं, रेड कलर से मात्रा लगी हुई है आ की और बाकी ब्लैक से लिखे हुए हैं। तो छ पर आ की मात्रा छाता, छाता, ताला, भाला। अब ये दो अक्षर वाले शब्द हैं। अब इनके बाद हम आ की मात्रा के तीन अक्षर वाले शब्दों का अध्ययन करेंगे। ग, ग पर आ की मात्रा गा, जर, गाजर। गाजर के बाद है बच्चों अ, ना, र, अनार। न पर आ की मात्रा है ना, अनार। इसके बाद देखिए मकान, म, क, क पर आ की मात्रा का, न, मकान। तो एक बार मैं फिर से पढ़ती हूँ, गाजर, अनार, मकान। अब दो और तीन अक्षर वाले शब्दों के बाद बच्चों अब हम पढ़ेंगे आ की मात्रा के चार अक्षर वाले शब्द। प, प पर आ की मात्रा पा, ठ, शाला, पाठशाला। ड, ड पर आ की मात्रा डा, क, घर, डाक घर। र, र पर आ की मात्रा रा, मा, यण, रामायण। तो एक बार मैं फिर से सारे शब्द पढ़ती हूँ। पाठशाला, डाकघर, रामायण। सभी बच्चे इन शब्दों को बार-बार पढ़ने का अभ्यास करेंगे और आज आपका होमवर्क भी यही है, आपको ये बहुत अच्छे से पढ़ना है। इसके बाद बेटा पेज नंबर 22 पर आप ध्यान से देखेंगे, उच्चारण कीजिए। यहाँ पर भी दो अक्षर वाले शब्द, तीन अक्षर वाले शब्द और चार अक्षर वाले शब्द लिखे हुए हैं। जैसे द, द पर आ की मात्रा दा, ल, दाल, मा, ला, माला, चा, चा, चाचा, बा, ग, बाग, पा, न, पान, बाघ बाघ, हरा हरा, कान कान, हाथ हाथ। ये क्या है? दो अक्षर वाले शब्द। बच्चों, अब इसके बाद आते हैं तीन अक्षर वाले शब्द। दावत, द पर आ की मात्रा दावत, दावत, बादल, पालक, प प पर आ की मात्रा पालक, पालक। उसके बाद है चावल, च च पर आ की मात्रा चावल, चावल। जहाज़, गाजर, गमला गमला, सावन सावन, बाज़ार बाज़ार। इसके बाद है बच्चों चार अक्षर वाले शब्द। स, मा, चार, समाचार, आसमान, अखबार अखबार, भगवान, व पर आ की मात्रा है ना, भगवान। भगवान के बाद क्या है? तलवार तलवार। तलवार के बाद क्या है बच्चों? सरकार सरकार। सरकार के बाद टमाटर टमाटर। टमाटर के बाद लास्ट वर्ड क्या लिखा हुआ है? जानवर। तो सभी बच्चे इसको पढ़ेंगे, जितना आप पढ़ेंगे उतनी ही आपकी रीडिंग अच्छी होगी। एक बार मैं सारे शब्द फिर से पढ़ती हूँ। दाल, माला, चाचा, बाग, पान, बाघ, हरा, कान, हाथ। तीन अक्षर वाले शब्द दावत, बादल, पालक, चावल, जहाज़, गाजर, गमला, सावन, बाज़ार। और चार अक्षर वाले शब्द समाचार, आसमान, अखबार, भगवान, तलवार, सरकार, टमाटर, जानवर। बच्चों, अब इसके बाद है पढ़िए। इसमें फिर से वही सारे शब्दों में आ की मात्रा का प्रयोग किया गया है। अब हम इन्हें पढ़ते हैं। राजा बाजार जा, बाजार जाकर आम, टमाटर, गाजर ला। राजा बाजार जा, बाजार जाकर आम, टमाटर, गाजर ला।
नेक्स्ट है बेटा, आसमान पर बादल छाया, छाता लगाकर माधव सागर साथ साथ पाठशाला लाया। आया। आसमान पर बादल छाया, छाता लगाकर माधव सागर साथ साथ पाठशाला आया। पाठशाला मीन्स स्कूल। तो ये सभी बच्चे इसको पढ़ने का अभ्यास करेंगे और आपका होमवर्क यही है बेटा, आपको इस लेसन टू की आ की मात्रा की रीडिंग करनी है। You have to read the lesson two times. Thank you.